स्टूडेंट्स, आज हम निकालने वाले हैं टॉर्क। अपने इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में पढ़ा था torque in a mag electric field, same वैसा ही कुछ यहाँ पे पढ़ने वाले हैं torque in a magnetic field. In the end of video मैं आपसे पूछूंगी एक question related to this video, जिसका आंसर आपको लिखना है कमेंट सेक्शन में। और अगर आपकी कोई है problem then you can write in comment section related to this topic or any other topic. Definitely I will solve your problem. तो शुरू करते हैं topic. यहाँ पर हमने दो इलेक्ट्रोमैग्नेट्स लिए हैं, नॉर्थ एंड साउथ, और इसके बीच में हमने एक रेक्टेंगुलर कॉइल लिया है ए बी सी डी, जिसमें करंट फ्लो कर रहा है A to B, B to C and C to D and D to A. और यहाँ पर हमने कॉइल को रखा है इलेक्ट्रोमैग्नेट के बीच में, तो यहाँ पे Magnetic field की डायरेक्शन होगी north to south. Rectangular loop है तो इसकी जो लेंथ है ए टू बी वो हम कंसीडर कर रहे हैं एल, और ब्रेथ यहाँ पे हम ले रहे हैं बी। तो ये वाली साइड एल है, ये भी एल होगी, ये बी है तो ये वाली साइड भी क्या होगी, बी। इस तरीके से हम इसकी कंसिडरेशन लिखेंगे। अब हमें इस रेक्टेंगुलर कॉइल की चारों साइड्स के ऊपर फोर्स फाइंड आउट करना है। फोर्स निकालने के लिए यहाँ पे हम यूज़ करेंगे Fleming left hand rule. According to the rule, left hand, this represent force, this represent magnetic field and this represent current. When the direction of current is downward, then force is outward, and when the direction of current is upward, force is inward. So in AB arm, current is inward, so the direction of current is inward, so the direction of force is inward, and in case of CD, direction of force is outward. Here we consider F1 force and here we consider F2 force by using Fleming left hand rule. अब हमें पता है अकॉर्डिंग टू दिस रिजल्ट कि फोर्स जो है किसी भी करंट कैरिंग conductor पे हम क्या यूज़ करते हैं, F equals to I L B sine theta, ये फॉर्मूला यूज़ किया जाता है। अब जब हम ए बी आर्म के ऊपर और सी डी आर्म के ऊपर देख रहे हैं तो यहाँ पे देखो एंगल क्या बनेगा, Magnetic field की डायरेक्शन हमारी ऐसे है, करंट की डायरेक्शन ऐसे है, तो करंट और Magnetic field क्या हुए, परपेंडिकुलर। एंगल क्या बन जाएगा, 90। साइन 90 किसके इक्वल होता है, 1 के, तो इस कंडीशन में फोर्स आ जाएगा I L B. Same condition होगी सी डी पे, लेकिन in case of A D और बी सी एंगल जो है वो डिफरेंट बनेंगे।
यहाँ पे Magnetic field की डायरेक्शन है नॉर्थ टू साउथ और यहाँ पे डायरेक्शन है D to A, opposite direction हो गई, एंगल क्या बनेगा यहाँ पे 180 डिग्री। ठीक है, इस केस में देखते हैं यहाँ पे नॉर्थ टू साउथ है और यहाँ पे क्या है बी टू सी है, दोनों की डायरेक्शन क्या हो गई सेम, पैरेलल है। पैरेलल वाली कंडीशन में एंगल क्या बनता है यहाँ पे जीरो। ठीक है, साइन जीरो और साइन 180 जब हम यहाँ रख रहे हैं तो फोर्स क्या हो जाएगा जीरो। तो इसका मतलब ए डी और बी सी आर्म के अंदर जो फोर्स है वो क्या आएगा जीरो आएगा हमारे पास। अब फोर्स जो है वो ए बी और सी डी आर्म के ऊपर है। अब यहाँ पे ये दोनों पैरेलल हैं, डायरेक्शन इनकी इक्वल एंड अपोजिट है, तो जिसकी वजह से ये कॉइल जो है वो रोटेट होनी स्टार्ट हो जाएगी। ठीक है, अब कॉइल रोटेट हो रही है तो वहाँ जो फोर्स होगा वो क्या कहलाएगा, टॉर्क कहलाएगा। टॉर्क जो है वो एक टाइप का फोर्स ही होता है, लेकिन वो किस फॉर्म के अंदर होता है, रोटेशनल फॉर्म के अंदर। तो यहाँ पे हम टॉर्क निकालेंगे। टॉर्क जो है वो किसके इक्वल होता है, फोर्स इंटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस। अब देखो ये कॉइल जो है वो इस तरीके से रखी हुई है कि हमें इसका ये वाला पार्ट जो है वो दिखाई देगा, ये फोर्स जो है वो कैंसिल हो रहे हैं, टिल्टेड फॉर्म के अंदर है। तो यहाँ पे हम ये वाली साइड इसकी लेंगे इस तरीके से ए डी, यहाँ पे फोर्स अप्लाई हो रहा है एफ वन, ये फोर्स है एफ वन, और यहाँ पे क्या है एफ टू, यहाँ पे फोर्स आ जाएगा एफ टू। ये कंडीशन फॉर्म हो रही है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, कंस्ट्रक्ट करेंगे यहाँ पे A B and B D. यहाँ पे एंगल थीटा है, यहाँ पे जो एंगल होगा वो क्या होगा 90। अब ए डी डायग्राम में क्या है हमारे पास बी, तो ये वाली साइड हमारे पास क्या है बी, और ये जो साइड आएगी वो क्या आएगी बी कॉस थीटा। ठीक है, कॉस थीटा करके जब हम निकालेंगे, कॉस क्या होता है base upon hypotenuse. A E side जो है वो किसके इक्वल होगी, A D cos theta. A D हमारे पास क्या है बी कॉस थीटा, ये आ जाएगा, ये हम यूज़ करेंगे इसमें। फोर्स हमारे पास क्या है I L B, तो यहाँ पे बन जाएगा I L B और डिस्टेंस हमारे पास क्या आ गया बी कॉस थीटा। अब यहाँ पे कॉइल हम यूज़ कर रहे हैं रेक्टेंगुलर कॉइल। रेक्टेंगुलर कॉइल के लिए जो एरिया होता है वो क्या होता है लेंथ इंटू ब्रेथ। यहाँ पे एल इंटू बी जो है वो किसके इक्वल आ जाएगा ए के equal. So area of coil L into B, तो इसको हम ए पुट कर देंगे। नेक्स्ट स्टेप में आई ए बी कॉस थीटा। अगर इस कॉइल के अंदर एन नंबर ऑफ टर्न्स हैं तो उसको हम क्या करेंगे एन से मल्टीप्लाई कर देंगे। For N turns Torque will be N I B A cos theta. तो टॉर्क हमारे पास ये आ जाएगा। अगर जो नॉर्मल हम ड्रॉ कर रहे हैं प्लेन ऑफ पेपर के ऊपर, वो कॉइल पे अगर अल्फा एंगल बनाता है Magnetic field की डायरेक्शन में, तो यहाँ पे जो एंगल होगा थीटा प्लस अल्फा किसके इक्वल आ जाएगा, 90 के। यहाँ से जब हम थीटा की वैल्यू निकालेंगे क्या आएगी, 90 माइनस अल्फा। अब हमें पता है यहाँ हमारे पास क्या है, कॉस थीटा। कॉस थीटा की जगह रखेंगे 90 माइनस अल्फा। कोस 90 माइनस अल्फा किसके इक्वल होगा, साइन अल्फा। आइडेंटिटी यूज कर ली, यहाँ साइन 90 माइनस थीटा क्या होता है, कॉस थीटा। तो वैसे ही हम यहाँ पे ये यूज़ कर रहे हैं। जब हम ये यूज़ करेंगे तो यहाँ टॉर्क क्या बन जाएगा हमारे पास, N I B A sine alpha, ये टर्म बन जाएगी हमारे पास। अब हम यहाँ पे क्या यूज़ करेंगे, N I A current into area किसके इक्वल होगा, मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट के इक्वल। तो एन आई ए इसको हम किसके इक्वल रखेंगे, M, and M is magnetic dipole moment. तो यहाँ पे टर्म बन जाएगी एम बी साइन अल्फा। जब इसको हम वेक्टर फॉर्म में लिखेंगे तो क्या आ जाएगा, M vector cross B vector, ये फॉर्म हो जाएगा हमारे पास वेक्टर फॉर्म के अंदर रिजल्ट। अब यहाँ पे हम स्पेशल केसेस लेंगे। स्पेशल केस के अंदर हम क्या कर रहे हैं, फर्स्ट यहाँ पे हम यूज़ कर रहे हैं, अगर कॉइल को हम सेट करते हैं parallel to the magnetic field, अगर Magnetic field के पैरेलली सेट कर रहे हैं कॉइल को, तो उस कंडीशन में जो थीटा होगा उसकी वैल्यू क्या होगी, जीरो। और यहाँ पे हम यूज़ करेंगे कॉस जीरो किसके इक्वल आएगा, वन के इक्वल। तो इसका मतलब यहाँ पे टॉर्क क्या होगा, मैक्सिमम होगा इस कंडीशन में। सेकंड केस, अगर हम कॉइल को परपेंडिकुलर लेते हैं Magnetic field के तो एंगल 90 होगा, इस कंडीशन में टॉर्क जो है वो क्या आ जाएगा, मिनिमम। अब आती है आपकी बारी, क्वेश्चन है AD and BC arm के अंदर फोर्स जीरो क्यों होगा। Thank you for watching my video. If you like my video please like, subscribe and share.